चलिए अपने अगले टॉपिक पर मूव करते हैं, that is ratio and proportion. TCS के स्टैंड पॉइंट से काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो मेक श्योर इस सेगमेंट को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। रेशियो होता क्या है इस बात को समझते हैं। देखिए भाई, अगर मैंने कहीं पर ए बाई बी के फॉर्मेट में कोई नंबर लिख दिया तो इसको अभी तक हम क्या बुलाते आ रहे थे, अभी तक हम फ्रैक्शन बुलाते आ रहे थे, लेकिन हम इसको रेशियो भी बोल सकते हैं। तो किसी भी फ्रैक्शन को हम रेशियो भी बुला सकते हैं। और इसको लिखने का एक और तरीका होता है, ए बाय बी ना लिख के हम ए टू बी भी लिख सकते हैं या ए टू बी भी लिख सकते हैं, है ना। जैसे मान लो टू बाई थ्री लिखा है कहीं पर, तो मैं उसको टू बाई थ्री को टू इस टू थ्री भी लिख सकता हूँ या टू टू थ्री भी लिख सकता हूँ, ठीक है। अब इसमें जो पहला टर्म होता है इसको न्यूमरेटर बोलते हैं, नीचे वाला टर्म होता है इसको डिनोमिनेटर बोलते हैं, या पहले टर्म को फर्स्ट टर्म भी बोल देते हैं, नीचे वाले टर्म को सेकंड टर्म भी बोल देते हैं, क्योंकि ये पहले नंबर पे आ रहा है, ये दूसरे नंबर पे आ रहा है, इसलिए first term, second term, numerator, denominator. और एक और टर्मिनोलॉजी होती है जिसको बोलते हैं एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट। तो जो ऊपर टर्म आ रहा होता है या जो पहले टर्म आ रहा होता है उसको एंटीसीडेंट बोलते हैं, और जो नीचे टर्म आ रहा होता है, बाद में आ रहा होता है, उसको कॉन्सिक्वेंट बोलते हैं। देखो अल्फाबेटिकली वाइज ए पहले आता है, सी बाद में आता है, इसलिए पहले वाले टर्म को एंटीसीडेंट बोलते हैं, दूसरे वाले टर्म को कॉन्सिक्वेंट बोलते हैं। अब सवाल ये उठता है भैया हम ratio and proportion जो है वो पढ़ क्यों रहे हैं, या रेशियो का बेसिक यूटिलिटी क्या होती है। रेशियो जो है ये कंपैरिजन एस्टेब्लिश करने के लिए यूज होता है। How many times one quantity is equal to the other quantity. जैसे फॉर एग्जांपल आपकी स्क्रीन पर एक you know article लिखा है, इसमें दिया Popatlal purchase dozen of lemon worth rupees twenty and a dozen of apple worth rupees hundred. Now suppose we need to compare the cost of apple and lemon. भाई बीस रुपए का आपने लेमन खरीदा, सौ रुपए का एप्पल खरीदा, तो अगर मैं ट्वेंटी बाय हंड्रेड लिखूंगा तो ये क्या बचेगा, वन बाय फाइव बचेगा, है ना, या वन इस टू फाइव लिख सकता हूं इसको। ये जो है ये लेमन के लिए है, ये दूसरी लाइन जो है, दूसरा टर्म जो है वो एप्पल के लिए है, क्योंकि ऊपर लेमन लिखा है नीचे एप्पल लिखा है। इसका मतलब क्या है, जो एप्पल की कॉस्ट है वो पांच गुना ज्यादा है लेमन से। आप देखो ना, अगर लेमन बीस रुपए का है, एप्पल सौ रुपए का है, तो एप्पल की कॉस्ट पांच गुना ज्यादा है ना। तो वन इस टू फाइव का मतलब क्या हुआ, एप्पल पांच गुना ज्यादा महंगे है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो रेशियो की हेल्प से हमने क्या किया, कंपैरिजन एस्टेब्लिश कर दिया। अच्छा एक बात और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब भी मैं ratio and proportion की बात करता हूँ तो इतना बस ध्यान रखना है कि अगर मेरे को कंपेयर करना है दो क्वांटिटीज को तो they must be in the same unit. यार एक किलोग्राम को दूसरे किलोग्राम से ही कंपेयर कर सकते हो, ग्राम को ग्राम से कंपेयर कर सकते हो। और साथ में आपको यह भी ध्यान रखना है कि अलग-अलग चीजों को नहीं कंपेयर कर सकते। जैसे मान लो मनी को आप वेट से कंपेयर नहीं कर सकते, वेट को हाइट से कंपेयर नहीं कर सकते। हाँ, दो हाइट को कंपेयर कर सकते हो। अब दो हाइट को कंपेयर कर रहे हो तो उनमें यूनिट भी सेम होनी चाहिए, यानी आइटम की कैटेगरी भी सेम होनी चाहिए जिसको आप कंपेयर कर रहे हो, यूनिट भी सेम, यानी सेंटीमीटर को मिलीमीटर से कंपेयर नहीं कर सकते। पहले दोनों क्वांटिटीज को या तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लो या मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लो। ये छोटी सी बात अपन को ध्यान रखना है। अब रेशियो की कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ लेते हैं। पहली प्रॉपर्टी बट ऑब्वियस है कि यार अगर मैं किसी भी रेशियो में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कोई भी नंबर मल्टीप्लाई कर दूं, जैसे ये टू बाय थ्री है, आप इसको जब डिवाइड करके निकालोगे तो ये जीरो पॉइंट सिक्स सेवन निकलेगा, ठीक है। अब अगर मैं इसमें टू का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में भी, है ना, यहाँ भी टू का मल्टीप्लाई, यहाँ भी टू का मल्टीप्लाई, ये बन जाएगा आपका फोर बाय सिक्स। जब आप फोर बाय सिक्स को भी कैलकुलेट करोगे तो ये भी जीरो पॉइंट सिक्स सेवन आ जाएगा। तो अगर मैंने न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया तो जो फाइनल रेशियो है उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता। ये तो मैंने मल्टीप्लाई का एग्जांपल लिया। Same can be used for division as well. जैसे यहाँ पर आप देखो, लेट सपोज यहाँ पर कोई भी एक एग्जांपल ले लो डिवीजन का, मान लो आप इसको ऐसे लिख सकते हो सिक्स बाय एट है, ठीक है, या इसको आप ऐसे लिख लो फाइव बाय टेन है, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू ये क्या आ जाएगी, जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगी। एक काम करते हैं, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में दोनों में फाइव का डिवाइड दे देते हैं, इधर भी फाइव का डिवाइड दे दिया, ये जो टेन है इसमें भी फाइव का डिवाइड दे दिया। फाइव बाय फाइव बचा वन, टेन बाय फाइव बचा टू, वन बाय टू भी जीरो पॉइंट फाइव ही होता है अगर आपको पता हो तो, ठीक है। तो आपने क्या किया, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में दोनों में फाइव का डिवाइड किया तो भी सेम रेशियो है। तो मल्टीप्लाई कर लो, डिवाइड कर लो, बस सेम नंबर से करोगे तो रेशियो में कोई भी चेंज नहीं आएगा। ये बट ऑब्वियस प्रॉपर्टीज को हम ऐसे भी बोल देते हैं, अगर एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को सेम नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड किया जाए, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की जगह एंटीसीडेंट कॉन्सिक्वेंट बोल दिया, सेम नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड किया जाए तो रेशियो चेंज नहीं होता है, ठीक है। सेकंड प्रॉपर्टी होती है इक्विवेलेंस रेशियो प्रॉपर्टी। अब इस प्रॉपर्टी पर टीसीएस में कई बार सवाल पूछे गए तो उसको ध्यान से समझिएगा, और ये ऑब्वियस नहीं है, थोड़ा सा अपन को मेहनत मशक्कत करनी होगी। तो एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उसकी हेल्प से इक्विवेलेंस रेशियो प्रॉपर्टी को समझने की कोशिश करते हैं। आपको क्वेश्चन दे रखा है कि अगर P is to Q का जो रेशियो है वो R is to S के बराबर है और ये T is to you के बराबर है और ये ratio eventually two is to three के बराबर है, आपको P plus R plus T upon Q plus S plus U की वैल्यू निकालनी है। अब आपको देखने में डर लगेगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो ये तीनों के जो पहले टर्म है पी, आर और टी, इनका सम किया है, और जो दूसरे टर्म है उनको डिनोमिनेटर में लिख करके उनका सम किया और उसकी वैल्यू निकलवा रखी है, ठीक है। कैसे सॉल्व करना है इसको एक बार देखते हैं। अपन को क्या दिया, क्वेश्चन को ध्यान से समझो। P is to Q, R is to S, T is to U, two is to three के बराबर है। P is to Q को क्या मैं P by Q लिख सकता हूँ? हाँ। R is to S को R by S लिख सकता हूँ, T is to U को T by U लिख सकता हूँ, टू इज टू थ्री को टू बाई थ्री लिख सकता हूँ, और इन सबको इक्वेट कर दिया क्योंकि ये इक्वल है। अब अगर मैं यहाँ से ये वाला टर्म और ये वाला टर्म ले लूं तो मैं P by Q को टू बाई थ्री लिख सकता हूँ, यानी मैं P को टू क्यू बाई थ्री लिख सकता हूँ, Q को मल्टीप्लाई कर दिया इस साइड, P को टू क्यू बाई थ्री लिख सकता हूँ। ऐसे ही मैंने क्या किया, इस बार R by S और टू बाई थ्री को ले लिया, तो R by S भी टू बाई थ्री के बराबर है, यानी R को मैं टू एस बाई थ्री के बराबर लिख सकता हूँ, S को इस साइड ले गया।
Two S by three. Similarly इस बार मैंने क्या किया, टी बाई यू को टू बाई थ्री से कंपेयर किया, तो टी बाई यू मेरा टू बाई थ्री के बराबर है, तो क्या मैं टी को टू you by three लिख सकता हूँ? हाँ लिख सकते हैं भैया। ऐसा क्यों किया? क्योंकि क्वेश्चन में मेरे को किसकी वैल्यू निकालनी है, P plus R plus T upon Q plus S plus U की वैल्यू निकालनी है। अब पी, आर और टी देखो मेरा क्यू, एस और यू के फॉर्मेट में आ गए और डिनोमिनेटर में भी क्यू, एस और यू दे रखा है, तो देखते हैं कुछ होप बनती है कि नहीं। पी, आर और टी, पी को रख दिया two Q by three, R को रख दिया two S by three, T को रख दिया टू you by three. ध्यान से ऑब्जर्व करो, टू बाई थ्री कॉमन आ जाएगा तीनों में से, टू बाई थ्री बाहर ले लिया, यहाँ बचा क्यू, यहाँ बचा एस, यहाँ बचा यू, और नीचे भी क्यू, एस और यू का सम है, ये आपस में कट जाएंगे, यानी टू बाई थ्री ही आपका आंसर निकल के आया। इंटरेस्टिंग बात क्या है, अगर आप ध्यान से देखो ये जो तीन रेशियोज थे ये आपस में बराबर थे किसी चौथे रेशियो के, तो अगर इनकी न्यूमरेटर्स का सम किया और डिनोमिनेटर का भी सम किया तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का सम भी चौथे रेशियो के बराबर आ गया। इसको प्रॉपर्टी में कैसे लिखना है देखो मैं आपको समझाता हूँ। कोई भी दो रेशियो ले लो, तीन रेशियो ले लो, चार रेशियो ले लो, पांच रेशियो, कितने भी रेशियो ले लो, ये प्रॉपर्टी विल होल्ड ट्रू। ध्यान से समझिएगा, इसी को इक्विवेलेंस रेशियो प्रॉपर्टी भी बोलते हैं। अगर मैंने तीन चार रेशियो सिमिलर ले लिए, एक जैसे ले लिए, अब मैं अगर मान लो मेरे पास चार हैं रेशियो, चार में से मैं बोलता हूँ कोई भी तीन उठा लो, कोई भी तीन उठा लो, तीनों के न्यूमरेटर का सम कर दो, डिनोमिनेटर के सम कर दो, जो रिजल्ट आएगा वो बचे हुए रेशियो के बराबर होगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने इस बार पी, आर और टी लिया पहली बार, देखो क्यू, एस और यू लिया दूसरी बार, तो इन तीनों का सम कर दिया, न्यूमरेटर का डिनोमिनेटर का भी, ये चौथी क्वांटिटी के बराबर आएगा। सेकंड केस में आप देखो मैंने क्या लिया इस बार, पी लिया, आर लिया और वी लिया, ये तीन ले लिए। अब ये ध्यान रखना जिसका न्यूमरेटर लो उसी का डिनोमिनेटर भी लेना, क्यू, एस और डब्ल्यू ले लिया डिनोमिनेटर में सम में, तो अब ये किसके बराबर होगा, जो बची हुई क्वांटिटी है उसके बराबर होता है। इनफैक्ट मैं बोलता हूँ यार बची हुई क्वांटिटी के बराबर क्या, अगर ये we by W के बराबर है, we by W मेरा टी बाई यू के बराबर है, ये मेरा आर बाई एस के बराबर है, ये मेरा पी बाई क्यू के बराबर है। तो कुल मिला के मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है, जो मेरे रेशियोज इक्वल है ना, अगर आप न्यूमरेटर्स का सम कर रहे हो, डिनोमिनेटर का सम कर रहे हो, चाहे आप दो का पेयर ले लो, तीन का पेयर ले लो, कुछ भी ले लो, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के सम आपके इनके ही इक्वल आ जाने वाले हैं। और हमने अभी प्रूफ भी किया इस बात को, क्योंकि ये क्वांटिटीज हमेशा कट जाने वाली हैं, ठीक है। सिमिलरली कोई भी तीन ले लो, मैंने इस बार पी, टी और वी ले लिया, पी ले लिया, टी ले लिया और वी ले लिया, यानी ये वाला पेयर ले लिया, ये वाला पेयर ले लिया, ये वाला पेयर ले लिया। सेम डिनोमिनेटर में देखो क्यू लिया, यू लिया, डब्ल्यू लिया, तो ये मेरे बचे हुए के बराबर आना चाहिए। इस बार क्या लिया, आर, टी और वी लिया, देखो आर, टी और वी ये तीनों ले लिए, इन्हीं के करस्पॉन्डिंग एस, यू और डब्ल्यू ले लिया, तो ये बचे हुए के बराबर आ गया सम। क्लैरिटी है। अगर मैं तीन की जगह दो ले लूं तो फिर तीन की जगह दो ले लेंगे तो भी भैया काम बन जाएगा। मैंने पी और आर ले लिए, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, तो पी प्लस आर कर दिया, डिनोमिनेटर में भी सेम क्यू प्लस एस कर दिया, ये बचे हुए के बराबर आ गए, टी बाई यू और वी बाई डब्ल्यू के बराबर। कोई भी दो ले लो, पी और टी ले लिए, मान लो P plus T Q plus U कर दिया तो आर बाई एस बचा इस बार, वी बाई डब्ल्यू बचा बचे हुए के बराबर, या इनके खुद के बराबर भी आ जाएगा ये तो, क्योंकि V by W P by Q के बराबर ही तो है ये, और ये मेरा टी बाई यू के बराबर ही तो है। तो अगर मैं तीन की जगह दो दो के भी सम लेना चाहूं तो भी मेरा काम चल जाएगा। मैं चारों का भी सम लेना चाहूं तो भी ये प्रॉपर्टी होल्ड करेगी, ये P बाई क्यू, ये आर बाई एस, ये टी बाई यू और ये वी बाई डब्ल्यू के बराबर ही निकल के आने वाली है। चारों का भी सम ले लो, क्या ही फर्क पड़ता है। तो तीन का सम ले लो, दो का सम ले लो, चारों के चारों का भी सम ले लो, तो भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से इक्विवेलेंस रेशियो प्रॉपर्टी क्या होती है इस पे क्लैरिटी मिल गई है। इसका एक लेवल और आगे बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन देखिए, ऊपर की लाइन सेम दे रखी है कि P by Q R by S और T by U two by three के बराबर है। पिछले केस में मेरे से P plus R plus T Q plus S plus U का रेशियो पूछा गया था, आ, पूछा गया था। इस बार क्या किया, पी आर और टी क्यू एस और यू तो है ही, साथ में कुछ कुछ नंबर्स भी आगे मल्टीप्लाई कर दिए। बट अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व कर पा रहे हो तो इधर ध्यान देना, पी के और क्यू के सामने सेम नंबर मल्टीप्लाई किया है, पी और क्यू के सामने। सिमिलरली आर और एस के सामने भी सेम नंबर मल्टीप्लाई किया है, सिमिलरली टी और यू के सामने भी सेम नंबर मल्टीप्लाई किया है। ठीक है, अब कैसे सॉल्व करना एक बार देखते हैं। अपने को ये पढ़ाया गया था कि अगर P by Q R by S और T by U two by three के बराबर है तो इनका सम भी बराबर हो जाता है। ठीक है, अभी फिलहाल क्वेश्चन में क्या दे रखा है, P by Q R by S T by U two by three के बराबर है। अब मैं एक काम करूं, यहां पर मेरा मन है किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करने पे रेशियो चेंज नहीं होता अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करो तो। तो अगर मैं पी और क्यू में एम का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो कोई दिक्कत है क्या? ये एम से एम कट जाएगा, वापस से पी बाई क्यू आ जाएगा। इधर आर और एस में एन का मल्टीप्लाई कर दिया, टी और यू में ओ का मल्टीप्लाई कर दिया, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर रेशियो तो चेंज होगा नहीं, two by three as it is रहने दिया। अब मैं थोड़ी देर के लिए जो एम पी है मेरा उसको कैपिटल ए मान लेता हूं, एम क्यू को कैपिटल बी मान लेता हूं, एन आर को थोड़ी देर के लिए कैपिटल सी मान लेता हूं, एन एस को कैपिटल डी मान लेता हूं, ओ टी को कैपिटल ई मान लेता हूं, ओ यू को कैपिटल एफ मान लेता हूं। अब ऐसा करने से क्या हुआ, मैं इस पूरी इक्वेशन को ए बी सी डी के फॉर्मेट में लिख सकता हूं, A by B, C by D, E by F, ये किसके बराबर है, टू बाई थ्री के बराबर है। अब ये तो प्रॉपर्टी हमने पढ़ रखी है ना, न्यूमरेटर का सम कर दो A plus C plus E, B plus D plus F ये भी टू बाई थ्री के बराबर होगा, और वापस से वैल्यूज पुट कर दो, ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू। तो अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करो तो ये M P plus N R plus O T बन गया, यहाँ से M Q plus N S plus O U बन गया, वापस से टू बाई थ्री बना। तो मैंने क्या किया, मैंने कुछ भी नहीं किया, ये जो नंबर्स दिए थे मैंने एक चीज़ आइडेंटिफाई की कि यार दोनों के सामने एम का मल्टीप्लाई हो रहा है, आर और एस दोनों के सामने एन का मल्टीप्लाई हो रहा है, ओ और टी दोनों के सामने ओ का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इन क्वांटिटीज को ए बी सी डी मान करके सॉल्व कर दिया। ठीक है, अब इस प्रोसेस में भी टाइम लगेगा। तो यहाँ पर इक्विवेलेंस रेशियो प्रॉपर्टी का एक और नेक्स्ट रूप जो हमको पता चलता है वो ये है कि आप as it is direct sum कर दो, अगर P plus R plus T upon Q plus S plus U, तो ये तो टू बाई थ्री आए गई, लेकिन अगर आप जो क्वांटिटी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की करस्पॉन्डिंग क्वांटिटीज हैं अगर इनको सेम क्वोशेंट से मल्टीप्लाई कर दो, जैसे यहां पर देखो आप, मैंने क्या किया, P और Q करस्पॉन्डिंग सेम से मल्टीप्लाई, R और S करस्पॉन्डिंग सेम से मल्टीप्लाई, T और U करस्पॉन्डिंग सेम नंबर से अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो भी equivalence property will hold true, ये भी टू बाई थ्री के बराबर ही आने वाला। आपको लिटरली सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, आप देख करके ये आंसर निकाल सकते हो। अब बाकी बच्चों के लिए बहुत टफ हो जाएगा ये क्वेश्चन, क्योंकि उनको तो ये वाली प्रॉपर्टी भी नहीं पता, लेकिन अगर आपको ये प्रॉपर्टी पता थी तो जैसे तैसे आप आंसर पर आ गए। इमेजिन करो ये प्रॉपर्टी नहीं पता होती और मैं कहता हूँ आंसर तक आने ही नहीं, आपको तो ये प्रॉपर्टी याद रखना है, आपको तो ये देखना है यार न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में तो सेम टू सेम क्वोशेंट लगे पड़े हैं, एडिशन कराया है, सेम रेशियो आएगा भैया, टू बाई थ्री आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो ये यहाँ पर देखो मैंने इसी चीज को यहाँ पे समराइज किया है कि अगर P by Q R by S T by U आपका V by W के इन केस बराबर है तो मैं डायरेक्टली भी सम कर सकता हूं और मैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को सेम टू सेम क्वोशेंट से बस मल्टीप्लाई करना है। अगर यहाँ P में M किया है तो Q में भी M करो, R और S में सेम से मल्टीप्लाई, O और T में भी सेम से मल्टीप्लाई, ये B, V by W के बराबर होगा या V by W में भी आप सेम किसी से मल्टीप्लाई कर सकते हो, K V by K W के बराबर भी आप इसको लिख सकते हो। अगर मैं इसको कहानी को ट्विस्ट कर देता, ये टू बाई थ्री की जगह ये फोर बाई सिक्स के बराबर भी तो आ सकता है ना। कैसे आया, मैंने यहाँ भी टू का मल्टीप्लाई जो टू बाई थ्री है इसमें भी टू और टू का मल्टीप्लाई कर दिया, तो आप इनफैक्ट जो राइट हैंड साइड है उसमें भी कुछ के का मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो कंफ्यूज मत हो जाना, आप देख लेना ये तो सेम टू सेम रेशियो जो है वो निकल के आ रहा है। और यही चीज दो के लिए भी वैलिड है, जैसे यहाँ पर मैंने दो का पेयर ले लिया था, P by R Q by S जो है इनका sum T by U V by W के बराबर आ रहा था। अब यहाँ पर एम एम से मल्टीप्लाई किया, एन एन से मल्टीप्लाई किया, तो ये टी बाई यू के बराबर वी बाई डब्ल्यू के बराबर आया। टी बाई यू को O T by O U लिख सकते हो, सेम टू सेम नंबर से है तो कट भी जाएंगे और ये ये भी कट जाएंगे, के वी बाई के डब्ल्यू के बराबर भी लिख सकते हो। कहने का मतलब है कि राइट हैंड साइड पे भी कोई पर्टिकुलर क्वोशेंट से मल्टीप्लाई किया जा सकता है। आपको थ्योरी देखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी, लेकिन आप क्वेश्चन बहुत आराम से सॉल्व कर पाओगे। यही की यही बात यहाँ पर लिखिए। अब इनफैक्ट आप यहाँ पर ध्यान से देखना इस, इस प्रॉपर्टी को, कितनी मैजिकल प्रॉपर्टी है। आप इधर देखो, क्या लिखा हुआ है आपके पास यहाँ पर, अभी एक सवाल कराऊँगा, A by B equal to C by D लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ से डायरेक्टली एक चीज तो लिख सकता हूँ, A plus C upon B plus D भी इनके बराबर हो जाएगा, न्यूमरेटर का सम डिनोमिनेटर का सम। लेकिन आप यहाँ पर ध्यान से देखो ये कैसे बना, ये भी तो बराबर ही होगा, मैंने कुछ नहीं किया, ए और बी सेम टू सेम है तो टू का मल्टीप्लाई कर दिया दोनों में, सी और डी भी करस्पॉन्डिंग है एक दूसरे के, थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये कैसे बना भैया, ये देखो आप ध्यान से। तो अगर मैं यहाँ पे ए सी बी डी लिख रहा हूं तो मैं इधर पे ध्यान से देखना, मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पर ए बाय बी है और सी बाय डी है, तो मैं क्या कर रहा हूं इधर पे ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे बी का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दे रहा हूँ और यहाँ पे भी डी का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दे रहा हूँ। यहाँ पे क्वोशेंट बी लगा दिया, यहाँ पे डी लगा दिया, तो यहाँ से मैं A B plus C D upon B into B क्या हो गया, B square plus D square के बराबर भी लिख सकता हूँ। सेम टू सेम बात की है, बस यहाँ पे यार टू की जगह मैंने क्या कर दिया, दोनों में बी लिख दिया, तो ये ए बी हो गया और ये B into B B square हो गया। थ्री की जगह मैंने क्या लिख दिया, डी लिख दिया, तो ये सी डी हो गया और ये डी स्क्वायर हो गया, डी इंटू डी। ये भी लिख सकते हैं भाई, अभी मैं बताऊँगा इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। आप यहाँ पर देखो अगर तीन टर्म्स हैं तो मैं तीनों का सम यहाँ पर A plus C plus E upon B plus D plus F भी लिख सकता हूं इसको, राइट, इस तरीके से भी लिख सकता हूं। या मैंने ए और बी में किसी का मल्टीप्लाई नहीं किया, सी और डी दोनों में टू का कर दिया, ई और एफ दोनों में थ्री का कर दिया, काम चल जाएगा। यहाँ पर ए और बी दोनों में चार का कर दिया, सी और डी में दोनों में माइनस तीन का कर दिया, ई और एफ में दोनों में नौ का कर दिया, तो भी सेम टू सेम ही सारी वैल्यूज आने वाली है, ठीक है। अब ये प्रॉपर्टी क्यों पढ़ाई, क्योंकि ये टीसीएस में सवाल पूछा जा चुका है और 90% बच्चे अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए थे क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा था क्या है। आप ध्यान से देखो यार, फुद्दू क्वेश्चन हो गया, क्या दिया है, A by B equal to C by D जो है वो मेरा टू बाय थ्री के बराबर आ रहा है। आपसे पूछा है A B plus C D upon B square plus D square की वैल्यू। अरे ये तो जानी पहचानी बात लग गई ना, देखो A by B C by D बराबर था तो A B plus C D upon B square plus D square भी बराबर होगा, वही तो किया है। इधर मैंने बी का मल्टीप्लाई डिवाइड, इधर मैंने डी का मल्टीप्लाई डिवाइड, ये भी सेम हो जाएँगे, तो इनका सम भी तो सेम होगा, A B plus C D B square plus D square, ये भी किसके बराबर आ जाएगा, टू बाई थ्री के। डायरेक्टली देखते से ही दस सेकंड के अंदर अंदर आपका आंसर आने वाला था इस क्वेश्चन में। तो मेरे ख्याल से जो रेशियो की प्रॉपर्टीज है उस पर आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। चलिए अपने अगले कॉन्सेप्ट पर मूव करते हैं, that is called combining ratios. Ratios को हम कैसे कंबाइन कर सकते हैं उसको देखते हैं भाई। आपको इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि यार ए इज टू बी का रेशियो अगर टू इज टू थ्री है, बी इज टू सी का रेशियो फाइव इज टू सिक्स है, तो A is to B is to C का रेशियो कैसे आप निकाल रहे होगे, ठीक है। अब एक तरीका तो क्या है भैया, अगर ए इज टू बी मेरा टू इज टू थ्री है वहीं पे अगर मैं बात करूं बी इज टू सी की तो फाइव इज टू सिक्स है। अब यहाँ पर बी कॉमन है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे थ्री। अब इसको एक जैसा कैसे बनाऊं, तो मैं एक काम कर सकता हूं, इधर फाइव का मल्टीप्लाई कर दिया दोनों में, इधर दोनों में थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहां से ये रेशियो क्या बन जाएगा, two is to three, two into five हो गया टेन इज टू थ्री, इसको फिफ्टीन, टेन इज टू फिफ्टीन भी लिख सकते हैं। ये देखो आप टेन बाई फिफ्टीन करोगे तो वापस से टू बाई थ्री आ जाएगा। सिमिलरली इधर क्या हो गया, फिफ्टीन इज टू एटीन हो गया ये आपका, ठीक है। अब यहां पर आप ध्यान से देखो तो फिफ्टीन और फिफ्टीन जो है वो कॉमन है, तो अगर ए इज टू बी मेरा टेन इज टू फिफ्टीन है और अगर बी फिफ्टीन है तो सी एटीन है, तो इस तरीके से मैं सॉल्व कर सकता हूँ। Now again this is a time taking process और एरर के भी चांसेस जो है बढ़ जाने वाले हैं। तो यहाँ पर अपन पड़ोसन ट्रिक सीखते हैं भाई। पड़ोसन ट्रिक क्या बोलती है, देखो ध्यान से समझना, आपको मजा आएगा, बढ़िया शॉर्ट ट्रिक है। A is to B is to C निकालना है ना भाई, जो हमारा लक्ष्य होता है वो हमेशा टॉप पे रखना चाहिए अपने को। तो A is to B is to C हमने टॉप पे रख दिया। अब यहाँ पर ध्यान से देखना, फर्स्ट फ्लोर की बात करूं तो फर्स्ट फ्लोर में ए और बी की वैल्यू दे रखी है टू इज टू थ्री, तो ए के नीचे टू रख दिया, बी के नीचे थ्री रख दिया। ये फर्स्ट फ्लोर की बात कर ली। नीचे अगली लाइन में, ये फर्स्ट लाइन की बात हो गई, अगली लाइन में क्या दिया आपको, बी इज टू सी की वैल्यू दे रखी है फाइव इज टू सिक्स, तो अगली लाइन में बी के नीचे फाइव लिखा, सी के नीचे सिक्स लिखा, ठीक है। तो A is to B is to C लिख रहा था, इधर अलग से बना देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो ए और बी के नीचे टू इज टू थ्री लिखा, बी और सी के नीचे नीचे अगली लाइन में फाइव इज टू सिक्स लिखा। अब यहां पर आप ध्यान से देखो, ये जगह खाली हो गई, यहाँ पे ये जगह खाली हो गई। ये मान लो यार एक एक फ्लोर है। अब यार कोई अगर बगल में आपके फ्लैट खाली होता है तो आप कोशिश करते हो आप ही उसको ऑक्यूपाई कर लो ताकि आपका घर आप बड़ा कर सको, है ना। तो अब ये इस जगह को कौन ऑक्यूपाई करेगा, इसका पड़ोसी, सेम फ्लोर पे बगल में ही थ्री रह रहा है तो थ्री ऑक्यूपाई कर लेगा। इधर इसका पड़ोसी, इस इसका पड़ोसी फाइव आ गया, फाइव ऑक्यूपाई कर लेगा। अब मैं क्या करूंगा, इनका आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगा। थ्री और सिक्स का मल्टीप्लाई करूंगा तो एटीन बन गया, थ्री और फाइव का मल्टीप्लाई करूंगा तो फिफ्टीन बन गया, और टू और फाइव का मल्टीप्लाई करूंगा तो टेन बन गया। देखो आ गया answer, ten is to fifteen is to eighteen ही तो आ रहा था, A is to B is to C का डायरेक्टली आंसर आ गया। मजा आ गया तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो यार, बताओ दिल दहला देने वाली ट्रिक है। देखो आपको ये अभी अभी मजा नहीं आ रहा होगा, आपको कोई किक नहीं मिल रही होगी, मजा इस सवाल में आएगा जब आपको A is to B is to C is to D निकालना होगा। अब पिछले वाले मेथड से आप कॉमन मिलाते रहो भाई, यहाँ पे भी बी कॉमन है, इधर भी बी कॉमन है। पहले फोर और फाइव को मैचिंग पे लाओ, फिर इधर सी कॉमन है, इधर भी सी कॉमन है, तो इधर सिक्स और टू को मैचिंग पे लाओ। अरे भैया बहुत टाइम लग जाएगा, कैलकुलेशन भी एरर हो जाएगी, तो पड़ोसन ट्रिक लगाएंगे सबसे बढ़िया है। देखो एक और क्वेश्चन करते हैं थ्री वाला, ए इज टू बी दे रखा है three is to four, B is to C दे रखा है seven is to eight, A is to B is to C निकालना है। दोबारा अच्छे से समझ लो अगर समझ नहीं आया हो तो।
जो टारगेट है वो टॉप पर रखो, A is to B is to C निकालना है, इसको टॉप पर रख दिया। ए इज टू बी दे रखा है थ्री इज टू फोर, लिख दिया मैंने थ्री इज टू फोर एक, एक मंजिल पे। बी इज टू सी दे रखा है सेवन इज टू एट, उसके नीचे लिख दिया सेवन इज टू एट। बी के नीचे बी लिखना है, सी के नीचे सी लिखना है। अब जब मैंने थ्री इज टू फोर लिखा ये जगह खाली रह गई, सेवन इज टू एट लिखा ये जगह खाली रह गई। अब इसका पड़ोसी कौन है, फोर है, फोर ने भर दिया। इसका पड़ोसी कौन है, सेवन है, सेवन ने भर दिया। आपस में मल्टीप्लाई कर दो, four into eight, four into seven, three into seven, है ना। Row by row multi, column by column multiply कर दो, तो ये हो गया थर्टी टू, ये हो गया ट्वेंटी एट, ये हो गया twenty one. A is to B is to C का रेशियो निकल करके आ गया। अब चार के लिए कैसे करना है इस बात को ध्यान से देखो। ए इज टू बी दे रखा है three is to four, B is to C five is to six, C is to D two is to three, A is to B is to C is to D निकालना है। जो टारगेट है वो टॉप पे रखो, A is to B is to C is to D top पे रख दिया। अब तीन लेवल बनेंगे इस बार, एक लेवल इसकी, एक लेवल इसकी, एक लेवल इसकी, बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। ए इज टू बी दे रखा है थ्री इज टू फोर, पहले फ्लोर पे लिख दिया। बी इज टू सी दे रखा है फाइव इज टू सिक्स, तो बी इज टू सी देखो फाइव इज टू सिक्स इधर लिख दिया। सी इज टू डी दे रखा है टू इज टू थ्री, ये लिख दिया। अब अगर ध्यान से देखो तो ए इज टू बी में जब मैंने थ्री इज टू फोर लिखा ये दो जगह खाली रह गई। बी इज टू सी में फाइव इज टू सिक्स रखा तो ये दो जगह खाली रह गई, और सी इज टू डी में टू इज टू थ्री रखा तो ये दो जगह खाली रह गई। तो अब इसके इन दो जगह को कौन भरेगा, ये पड़ोसी भरेगा, तो इधर भी फोर आ गया, इधर भी फोर आ गया। इस जगह कौन भरेगा, ये पड़ोसी भरेगा, यहाँ भी टू आ गया, यहाँ भी टू आ गया। बीच में दो पड़ोसी हैं, इसके लिए ये पड़ोसी है, इसके लिए ये पड़ोसी है, तो ये फाइव से भर गया, ये सिक्स से भर गया। अगेन सेम चीज करनी है, cross multiply, four into six into three, four into six into two, four into five into two, three into five into two, thirty is to forty is to forty eight is to seventy two आ रहा है। इसको डिवाइड बाय टू कर दो, आधा हो जाएगा, तो पंद्रह इज टू बीस इज टू चौबीस इज टू छत्तीस आपका आंसर आ गया। चाहो ना तो आप क्या कर सकते हो, इवेंचुअली मैं मल्टीप्लाई करके काट रहा हूँ ना। अब देखो जिसको समझ नहीं आएगा कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा अगर दिमाग है तो आप समझ पा रहे होगे। मैं क्या कर रहा हूँ, लास्ट में मल्टीप्लाई करके कुछ ना कुछ कट रहा है तो मैं इधर भी काट सकता हूँ। देखो टू से टू, टू कट गया और इधर फोर की जगह टू बचा। इनफैक्ट इसको एक स्टेप ऊपर भी काट सकता हूँ। जब मैं आपस में यार मैं देख रहा हूँ भैया सब मैं मल्टीप्लाई करने वाला हूँ ना, तो टू इधर भी आ गया, टू इधर भी आ गया, इधर भी आ गया, इधर जो फोर है वो टू, टू टाइम्स चला जाएगा तो टू बचेगा, क्योंकि सब टू टू से डिवाइड कर रहा हूँ। तो डायरेक्टली आप थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन लिख सकते हो, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी लिख सकते हो, फोर इंटू सिक्स ट्वेंटी फोर लिख सकते हो, और six into three eighteen into two thirty six लिख सकते हो। फिलहाल ये आपका आंसर निकल के आ गया। तो अगर फाइव रेशियो सिक्स रेशियो भी दे रखे हैं तो पड़ोसन ट्रिक की हेल्प से आप बहुत जल्दी क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। पड़ोसन ट्रिक क्यों सीखी, ताकि हम इस तरह के सवाल को सॉल्व कर सके। टीसीएस में ये सवाल आपका पूछा गया था, क्या बोला है, if the ratio of x to y is six by five, x to y का रेशियो दे रखा है, Z to Y का RATIO दे रखा है, x to z का RATIO आपसे पूछ रखा है। तो अब एक तरीका तो क्या है, नॉर्मल जो मेथड यूज करते हैं वो करो भाई। X to y का RATIO यानी x बाय वाई की वैल्यू सिक्स बाय फाइव दे रखी है, z to y का RATIO थ्री बाय फोर दे रखा है। अगर z to by three by four है तो उनको उल्टा कर दो, तो y to z क्या बनेगा, इसको भी उल्टा कर दो, फोर बाय थ्री बनेगा। ऐसा क्यों किया, क्योंकि अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं, अगर मैं इसको इसमें मल्टीप्लाई दे दूं तो यहाँ पर y और y जो है वो कट जाएगा और x और z ही बचेगा। तो दे दो ना मल्टीप्लाई, शुभ काम में देरी कैसी, x बाय y आ गया, यहाँ y बाय z आ गया, L H S L H S है तो R H S R H S खेल लो, ये सिक्स बाय फाइव आ गया, यहाँ से ये फोर बाय थ्री आ गया, ये y से y कट जाएगा, x बाय z बचेगा। इधर पे ध्यान से देखो तो ये वन टाइम ये टू टाइम चला जाएगा, चार दूनी आठ बाय पांच बचेगा। तो x to z आपसे पूछा था, एट इज टू फाइव जो है वो हमारा आंसर निकल जाएगा। ये तो एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका x to z पूछा है ना, मैं तो x is to y is to z निकाल देता हूँ, वहां से x और z वाले कंपोनेंट एक्सट्रैक्ट कर लूंगा। X is to y is to z निकालना है मेरे को, x is to y भी दे रखा है, z is to y भी दे रखा है। अब x is to y क्या दे रखा है, सिक्स इज टू फाइव, तो x की जगह सिक्स लिख दिया, y की जगह फाइव लिख दिया। और z to y दे रखा है थ्री इज टू फोर, तो z की जगह थ्री रख दिया, z to y है ना, तो z is to y है थ्री इज टू फोर, तो y is to z क्या हो जाएगा बताओ, उल्टा हो जाएगा, फोर इज टू थ्री हो जाएगा। तो फोर इज टू थ्री, y के नीचे फोर, z के नीचे थ्री। तो अब ये जगह खाली थी तो फाइव ने ऑक्यूपाई कर ली, ये जगह खाली थी तो फोर ने ऑक्यूपाई कर ली। मल्टीप्लाई करो तो पंद्रह, फाइव इंटू फोर बीस, छह इंटू छह चौबीस, ये आपका x is to y is to z आ गया। अब इसमें से आपको x is to z चाहिए तो x और z का कंपोनेंट ले लो, x चौबीस है, z पंद्रह है, ले लिया चौबीस बाय पंद्रह, तीन की टेबल पढ़ दो, ये पांच टाइम, ये आठ बार गया, चौबीस बाय पंद्रह को मैं आठ बाय पांच भी लिख सकता हूँ। देखो सेम टू सेम आंसर आ रहा है, तो पड़ोसन ट्रिक की हेल्प से भी कर सकते हो और नॉर्मली भी इसको सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, चलिए अगले कॉन्सेप्ट पर मूव करते हैं। एक और TCS का सवाल पूछ, you know आपको सिखा रहा हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको थ्रू आउट एप्टीट्यूड बहुत हेल्प करेगा। आपको सिंपल से एक सवाल दे रखा है, वन वन सिक्स टू रुपीज है, इनको thirty five is to twenty eight is to twenty के RATIO में डिवाइड करना है। कैसे करेंगे यार, देखो बिल्कुल सिंपल सा सवाल है। एक तरीका तो क्या है, जो भी मेरे को RATIO दे रखा है thirty five is to twenty eight is to twenty, यानी एक अमाउंट का पैंतीसवां हिस्सा, अट्ठाईसवां हिस्सा और बीसवां हिस्सा क्या है वो आपसे पूछा हुआ है। तो मैं तो एक काम करता हूँ, इन तीनों का सम कर देता हूँ। जब तीनों का सम किया तो देखा यार ये तीनों को जब ऐड किया तो टोटल 83 पार्ट्स आ रहे हैं। अब ए को कितना मिल रहा है, ए को मिल रहा है 35 पार्ट आउट ऑफ 83 पार्ट्स। इसको ध्यान से समझना। तो ए का शेयर क्या है, ए को मिल रहा है भैया 35 पार्ट्स, टोटल कितने हैं 83। तो ए को कितना मिल रहा है, 35 बाई 83 मिल रहा है, 83 में से 35 पार्ट्स मिल रहे हैं। किसके मिल रहे हैं, 1162 रुपीस के मिल रहे हैं। तो ये ए को 35 पार्ट्स मिल रहे हैं 83 के, टोटल 83 में से किसके, 1162 के, तो ये ए का शेयर आ गया।
ये आप इसको सॉल्व करोगे तो ये 14 टाइम्स चला जाएगा, 35 इंटू फोर्टीन, ए का शेयर 490 आ गया। बी का शेयर मैं कैलकुलेट करूंगा तो बी को 28 हिस्से मिल रहे हैं 83 में से, किसके, 1162 के, तो ये भी अगेन 14 टाइम्स चला गया, 28 इंटू फोर्टीन, 392 आ गया। सी को कितने हिस्से मिल रहे हैं, 20 हिस्से मिल रहे हैं, कितने में से, 83 में से, 1162 टोटल अमाउंट है, तो 83, 20 आउट ऑफ 83 हिस्से मिल रहे हैं 1162 के, ये अगेन आपका 14 टाइम्स चला गया, 20 इंटू फोर्टीन दो सौ अस्सी। या आप ऐसे भी निकाल सकते थे, इन दोनों का सम कर दो और टोटल 1192 में से वो सम माइनस कर दो, तो जो 1162 माफ कीजिएगा, 1162 में से ये अमाउंट माइनस कर दो तो जो बचा हुआ अमाउंट है वो सी का आ जाए, क्योंकि तीनों में ही तो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो दो को कितना मिल रहा है ये पता चल गया, तो तीसरे को कितना मिल रहा है ये भी पता चल जाएगा। इसी का दूसरा तरीका ये भी होता है कि मैंने देखा है टोटल 83 पार्ट्स में मेरे को डिवाइड करना है, तो मैं एक काम करता हूँ, एक पार्ट की क्या वैल्यू है वो निकाल लेता हूँ। तो मैंने क्या किया, 1162 को 83 पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो मैंने 1162 को 83 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, तो 1162 को जब 83 से डिवाइड किया तो 14 मेरा आंसर आया। इसका मतलब क्या, अगर 1162 को 83 पार्ट्स में डिवाइड करना है तो एक पार्ट आपके 14 रुपए का होने वाला है। अब ए को 35 पार्ट मिल रहे हैं, बी को 28 मिल रहे हैं, सी को 20 मिल रहे हैं, तो इन सबका 14 14 14 से आपस में मल्टीप्लाई कर दो, तो ए बी और सी तीनों का शेयर निकल के आ जाएगा। ठीक है, हालांकि इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है उसकी मैं आपको बहुत बढ़िया ट्रिक बता देता हूं। देखो, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व कर रहे हो तो सी वाला पार्ट निकालना आसान है क्योंकि इसमें 20 इंक्लूडेड हो गया। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, 1162 था, 83 पार्ट्स थे, तो यानी एक पार्ट 14 रुपए का है। अगर एक पार्ट 14 रुपए का है तो 20 पार्ट कितने के हो गए, 280 रुपए के, यानी सी को 20 पार्ट मिल रहा है, यानी सी को 280 रुपए मिलना चाहिए। आप देखो सारे ऑप्शंस यूनिक हैं, एक ही ऑप्शन में 280 आ रहा है, तो ए और बी के पार्ट एक्चुअली कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं थी, आप डायरेक्टली भी निकाल सकते थे। अगर आप ध्यान से देखो तो बी के भी चारों ऑप्शन यूनिक है, इनफैक्ट ए के भी चारों ऑप्शन यूनिक है, तो ए बी और सी किसी में, तीनों में किसी एक का शेयर निकाल लो, काम हो गया अपना। तो सी का शेयर निकालना आसान था क्योंकि 20 है ना, जब मल्टीप्लिकेशन में 20 आता है तो चीजें आसान हो जाती हैं, तो हमने इस तरीके से इसको जल्दी से सॉल्व कर लिया। ठीक है, अब इसी पर बेस्ड एक और सवाल है, ये विद्यार्थी कर्तव्य दे रहा हूं, ये आपको सॉल्व करना है। यहां पर आप देखिएगा टीसीएस में भी पूछा था, विप्रो में भी पूछा था, इसी टाइप का सवाल था। बोला दो सौ रुपए डिवाइड किए नेहा कक्कर, टोनी कक्कर और सोनू कक्कर के बीच में। ऑब्वियसली नेहा, टोनू और सोनी नहीं दिया था, पर्सन एबीसी दिया था, थोड़ा सा क्रिएटिव बना दिया क्वेश्चन को, बाकी डेटा सेम ही था। दो सौ रुपए डिवाइड किए इन तीनों भाई बहनों के बीच में। नेहा इज टू टोनी का ratio two is to three है, टोनी इज टू सोनू का ratio three is to five है। आपको नेहा का शेयर निकालना है। अब पिछले केस में मेरे को तो तीनों का कंबाइंड रेशियो दिया था तो मैं निकाल पा रहा था, यहां भी तो मैं कंबाइंड रेशियो बना सकता हूं ना, हमने कंबाइनिंग रेशियो सीखा। अगर आप देखो पिछला क्वेश्चन नंबर सेवन और एट को कंबाइन करके ये क्वेश्चन बना दिया गया, यानी कंबाइनिंग रेशियो और डिवाइडिंग रेशियो को मिला करके ये सवाल बना दिया। अब आप ध्यान से देखो, तो नेहा इज टू टोनी का रेशियो दे रखा है, टोनी इज टू सोनू का दे रखा है, दो रेशियो दे रखे हैं, दोनों को कंबाइन करके तीसरा रेशियो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो। कैसे, ये मैंने सीखा। तो Neha is to Tony is to Sonu लिख दिया, Neha is to Tony two is to three है, ठीक है, और टोनी इज टू सोनू कितना है, थ्री इज टू फाइव है। तो यहाँ पर ये पड़ोसन ने ऑक्यूपाई कर ली places, three into five fifteen, three into three nine, two into three आपका कितना हो गया सिक्स, नाइन और फिफ्टीन हो गया यहाँ पर। तो two is to three is to five आपका तीनों का कंबाइंड रेशियो। बाय ऑब्जर्वेशन भी निकाल सकते थे, हर बार ना डायरेक्टली ट्रिक अप्लाई करने में मत बैठ जाना, कई बार बिना ट्रिक अप्लाई करे भी काम हो सकता है। ध्यान से समझो, नेहा और टोनी का ratio two is to three दे रखा है। अब टोनी को थ्री पे एंड करके थ्री पे ही तो शुरू कर दिया यार, अब तो बात खत्म हो गई ना। अगर नेहा को दो मिल रहे हैं तो टोनी को थ्री मिल रहे हैं, और अगर टोनी को थ्री मिल रहे हैं तो सोनू को फाइव मिल रहे हैं। तो नेहा, टोनी और सोनू का ratio two is to three is to five directly तो हो गया। अगर नेहा को दो मिल रहा है तो टोनी को थ्री मिल रहा है, अगर टोनी को थ्री मिल रहे हैं तो सोनू को फाइव मिल रहा है। ये दोनों क्वांटिटीज जो है वो सेम ही आ गई। याद है पहला क्वेश्चन जब मैंने क्वेश्चन नंबर सेवन कराया था कन्वेंशनल मेथड में, उसमें मैंने बी की वैल्यू को सेम बनाया था फाइव और थ्री का मल्टीप्लाई करके, क्योंकि वहां पे बनाना पड़ा था दोनों को फिफ्टीन, बट यहाँ तो ऑलरेडी सेम दे रखे हैं ना, तो काहे को ट्रिक लगाना, ट्रिक भी नहीं लगाना, बाय ऑब्जर्वेशन ही आप सॉल्व कर सकते हो। बहरहाल क्या हुआ, टू थ्री और फाइव जो है वो इनका रेशियो आ गया, यानी टोटल टेन पार्ट्स हो गए, टेन पार्ट्स हो गए और टेन में से नेहा को दो पार्ट्स मिलने हैं, तो दो सौ रुपये को दस हिस्से में डिवाइड करो, ठीक है, और उसके दो पार्ट्स निकाल दो, डायरेक्टली दो मिलने हैं पार्ट टेन में से किसके, दो सौ रुपये में। तो नेहा का जो भी शेयर है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। तो आपको क्या लिखना है कमेंट सेक्शन में, ratio proportion जो कि टॉपिक का नाम है, वी के लिखना है यानी विद्यार्थी कर्तव्य, और इस क्वेश्चन का जो भी करेक्ट आंसर आपका निकल के आ रहा है वो निकालना है और कमेंट सेक्शन में आपको मेरे को बता देना है। करेक्ट आंसर के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको करेक्ट आंसर मिल जाने वाला है, या वीडियो को लास्ट में भी मैंने करेक्ट आंसर्स यू नो डाल दिए, वहां से भी देख सकते हो, और अपना स्कोर अपडेट करते चलना है। और जब आप पूरी वीडियो देख लो तो कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपने पूरी वीडियो देख ली और आपका कितना स्कोर आया, और बाकी बच्चों के भी कमेंट आपको दिख रहे होंगे तो आपको एक काइंड ऑफ पता चलेगा कि आप टॉपर हो या एवरेज हो या नीचे हो, और अकॉर्डिंगली आप अपनी प्रिपरेशन को मॉडिफाई कर सकते हो। तो ratio and proportion में इतना ही था, मेरे ख्याल से आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल गई होगी। अगर कॉन्सेप्ट पसंद आए हो, ट्रिक्स पसंद आए हो, क्वेश्चंस पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना फीडबैक जरूर बताना ratio and proportion आपको कैसा लगा।